नमस्ते, मेरा नाम है गौरव कुमार पांडे और आप देख रहे हैं UP Tak। एक बार देखिए इन तस्वीरों को, ये तस्वीरें आपको विचलित कर सकती हैं। आप सोच रहे होंगे कि ये तस्वीरें कहां की हैं और इसके पीछे का पूरा मामला क्या है, तो चलिए हम आपको बताते हैं आखिर ये पूरा माजरा क्या है। दरअसल जिस उत्तर प्रदेश में गायों को धार्मिक आस्था का प्रतीक माना जाता है और गायों को लेकर ऐसी सियासत होती है कि सरकार तक गिर जाती हैऔर ये चुनावों में अहम मुद्दे के तौर पर उठाया जाता है, उसी उत्तर प्रदेश की ये तस्वीरें हैं। 2017 में योगी आदित्यनाथ की जब सरकार बनी थी तो उन्होंने डंके की चोट पर ऐलान किया था कि यूपी में अवैध बूचड़खाने बंद किए जाएंगे। इतना ही नहीं, सरकार ने गौकशी करने वालों के खिलाफ कानून में बदलाव करते हुए 10 लाख का जुर्माना भी मुकर्रर कर दिया था। इतना ही नहीं, गौकशी में पकड़े गए कई अपराधियों के ऊपर तो एनएसए कानून के तहत भी कार्रवाई की गई। लेकिन जमीनी हकीकत चलिए हम आपको दिखाते हैं। ये तस्वीरें भी यूपी की है, जहां एक दर्जन से ज्यादा मृत गायों को कूड़े के साथ फेंक दिया गया। और ये कहीं और की नहीं बल्कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संसदीय क्षेत्र की घटना है। सूबे के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आवारा पशुओं के लिए, उनके संरक्षण के लिए करोड़ों रुपए खर्च कर दिए। हर जिले में, हर तहसील में गौशाला बनवाने की बात कही गई। आवारा पशुओं की जियो टैगिंग करवाई गई ताकि सरकार के पास पशुधन का रिकॉर्ड रहे। लेकिन हकीकत क्या है वो आप खुद इन तस्वीरों में देख सकते हैं। हालांकि जब इस मामले को लेकर पशु चिकित्सक अधिकारी से बात की गई तो उन्होंने भी अजीबोगरीब जवाब दिया। अधिकारी साहब का कहना है कि ये मृत जानवर ठंड की वजह से मरे हैं और हो सकता है कि इन्हें मारने में किसी की साजिश भी हो। अब इस पर जांच करवा रहे हैं।
ये जो मृत पशु उठाने वाले लोग हैं, ये इनका एक जाति विशेष का ये कार्य है, इनके अलावा और कोई नहीं करता है। तो ऐसी संभावना है कि वहाँ पर कोई और लोग भी लेके जानवर फेंक रहे हैं जी, शरारत कर सकते हैं लोग। जबकि हमारा जो निगम का ठेकेदार वो निश्चित है कि नहीं फला व्यक्ति को टेंडर दिया गया है, उसका टेंडर हुआ है, वही इस कार्य को करेगा, उसके अलावा कोई तीसरा व्यक्ति नगर निगम सीमा क्षेत्र में नहीं करेगा। लेकिन ऐसा प्राय सुनने में आ रहा है, हमारे पास शिकायतें आई हैं। हमने एफआईआर के लिए भी बड़ा लालपुर थाने में माननीय मंत्री जी के यहाँ से 3-4 लोगों का नाम आया था कि ये फला लोग ऐसा मृत पशुओं को इधर उधर फेंक रहे हैं, तो बाय नेम आया हुआ था कि फला फला व्यक्ति हैं। तो हमने यहाँ से लेटर बना करके मंत्री जी के लेटर को भी उसमें अटैच करके संलग्न करके हमने बड़ा लालपुर थाने में हमने उसको भेज दिया था कि इनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। देखिए, कल कुल 31 जानवर पशु जो हैं, कुत्ते, गाय, खच्चर इत्यादि जो हैं, वे कल इनकी मौत हुई है।
किस वजह से कुछ?
ये इनका मैक्सिमम रीज़न है ठंड, जो ये लगातार एक हफ्ते से जो कोल्ड वेव चल रही है, तो इस वजह से ठंड में चूँकि ये छुट्टा पशु है, छुट्टा पशु होने की वजह से इनको प्रॉपर व्यवस्था मैनेजमेंट है नहीं कि इनको कंबल ओढ़ा के रखा जाए या अच्छा फीडिंग हो। तो एक तो इनकी फीडिंग प्रॉपर नहीं हो पा रही है इस समय ठंड में, कहीं निकल नहीं पा रहे हैं दूर इधर उधर की जहाँ पे इनको अपना भोजन पूरा कर लें, और दूसरे भोजन भी की भी कमी है, ऊर्जा की भी कमी है, ऊपर से ठंड अलग से मार पड़ रही है, तो इस वजह से इनकी मौतें हुई हैं कोल्ड की वजह से।
भले ही यह मामला कुछ भी हो, लेकिन एक सवाल तो सरकारी कामकाज को लेकर भी उठता है। अगर ये जानवर ठंड की वजह से मरे हैं तो वो गौशालाएं कहां गईं जहां इन्हें संरक्षण देने के लिए या संरक्षण देने पर करोड़ों रुपए खर्च किए गए। और मान लेते हैं कि यह किसी की साजिश है, तो फिर जियो टैगिंग टेक्नोलॉजी का क्या फायदा जिस पर लाखों करोड़ों रुपए उड़ा दिए गए, क्योंकि खुद अधिकारियों को नहीं पता है कि कितने आवारा पशु प्रदेश में हैं और उनकी हालत क्या है। लेकिन वहीं स्थानीय लोगों का कहना है कि इस तरह की घटना कोई नई घटना नहीं है, इस तरह की घटनाएं होती रहती हैं। सारे अधिकारी, सारे महकमों को पता रहता है कि ये घटना जो है वो हो रही है, उसकी जानकारी भी दी जाती है। लेकिन सरकारी तंत्र, कहते हैं ना कि सरकारी तंत्र अगर समय पर काम कर ले तो फिर बात ही क्या।
अभी पता नहीं बेटा कहाँ से आता, हमको नहीं मालूम है।
कौन फेंक के जाता? हाँ
और जब वो लड़के बोलते हैं यहाँ के तो लोग पुलिस दरोगा बुलाते हैं कि आप, पुलिस खुद बोलता है कि आप लोग यहाँ कर्मचारी हैं, आप लोग को निकाल दिया जाएगा लेकिन ये टाका नहीं हटेगा, यही से बोलते हैं।
हाँ। कितने दिन से ये फेंका जा रहा है?
अरे धीरे धीरे हो गया साल भर से।
तो
इस समय जाड़ा का दिन है तो कोई कुछ गनीमत है, गर्मी रहता तो हम लोग तो खाना पीना हम लोग का आराम रहता, क्या करें बेटा।
इसी के पीछे आप मलिन बस्ती में आप लोग रहते हैं क्या?
हाँ ये कहा ना पीछे हम लोग रहते अस्पताल के अंदर, ये अस्पताल है पीछे संग्रामन हॉस्पिटल।
हाँ। तो किस किस तरह के जानवर फेंके जाते हैं?
अरे वही भैंस है, गैया और का कुत्ता बिल्ली, पूरा कूड़ा आता, पूरे वार्ड का कूड़ा।
लेकिन ये कूड़ा घर है, कूड़ा फेंका जाना चाहिए, मरे जानवर यहाँ फेंके जा रहे हैं।
क्या करें बेटा, हम लोग मजबूर हैं, हम लोग क्या कर सकते हैं। हम लोग भी तो कर्मचारी, हम लोग क्या बोल सकते हैं, बोलते हैं तो उल्टा हम पुलिस दरोगा बुलाते हैं हम लोग।
तो दोस्तों ये थी गौशालाओं और गायों को लेकर उनकी बड़ी रिपोर्ट कि आखिरकार उनकी जमीनी हकीकत क्या है। क्या वाकई आवारा पशुओं की जियो टैगिंग के थ्रू जो टेक्नोलॉजी सामने लाई गई वो कारगर है या नहीं। लेकिन उत्तर प्रदेश से जुड़ी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए UP Tak। नमस्ते।